डालते हैं तो खबर इतनी तेजी से आती है ना, इतनी तेजी से आती है कि आपने कई बार देखी होगा कि टेलीविजन पे न्यूज आती है, फिर बाद में आपको अरे उस मोदी जी जिम कॉर्बेट पार्क में थे, ये बात सच है, ये बात सच है, इस कोई डाउट नहीं कर सकता।
हम्म।
लेकिन ये कहना ये अटैक होता ही नहीं अगर हवाई जहाज से जाते। अच्छा चलो, ये तो आपको मैंने तीस, तीसरी बात पे एक्सपोज कर दिया। मैं Pakistan, there is zero intellectual content, सब दिमाग से साफ, सब दिमाग से साफ, पता ही नहीं किसी को क्या हो रहा है।
कौन? स्वागत है आप सभी का Latest Reaction Mix के एक और नए वीडियो में। तो दोस्तों आज हम <clears throat> मेजर साहब की वीडियो देखने जा रहे हैं जो जम्मू कश्मीर के एक्स गवर्नर है Satyapal Malik, उन्होंने कुछ बयानबाजी की है, उसी पर मेजर साहब बात करने वाले हैं। तो शुरू करते हैं आज का mix reaction.
जय हिंद दोस्तों, मैं हूं Major Gaurav arya और आप देख रहे हैं द चाणक्य डायलॉग्स। इस वीडियो को लाइक करिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। खासतौर से वो दोस्त जो हमारे वीडियो देखते हैं, रोज के रोज के रोज देखते हैं, लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। यार ऐसा तो मत करो, बहुत नाइंसाफी है ये।
हमारे चैनल को भी कर दीजिए।
चलिए भाइयों बहनों, कर दीजिए चैनल को सब्सक्राइब। अच्छा, दो चीजें हैं जिसके बारे में ना लोग मुझे बहुत फीडबैक दे रहे हैं कि मेजर साहब ये आपको एड्रेस करना ही करना। मैं अवॉइड कर रहा था, मैं चाहता नहीं था इनमें बोलना, लेकिन आज मैं ज्यादातर इन्हीं दो चीजों पे फोकस करूंगा। और ये भी जरूरी है कि लोगों के पास सच सामने आए, क्योंकि ऐसा है ना कि लोग अपने हिसाब से सच को मोड़ देते हैं। जब गर्मी होती है ना तो लोहा भी पिघलता है, और फिर अपने हिसाब से लोग उस लोहे को मोड़ देते हैं जो सच क्या है।
हम्म हाँ।
एक मामला है पूर्व गवर्नर Satyapal Malik जी का, जो उन्होंने पुलवामा के अटैक के बारे में बयान दिए, और दूसरा है बाहुबली अतीक, जिसको ठोक दिया कुछ लड़कों ने, राइट। उसके पाकिस्तानी इंटेलिजेंस एजेंसी आईएसआई से क्या संबंध थे, तो ये सब हम जानने की कोशिश करेंगे।
ओह।
Satyapal Malik जी ने एक बात बोली जिससे काफी हल्ला हो गया, मीडिया में हल्ला हो गया।
हम्म
अच्छा, मीडिया को वैसे ही 90% ऑफ द टाइम कुछ पता नहीं होता। मैं आपको बताता हूं क्यों, क्योंकि मीडिया में स्पेशलाइजेशन नहीं है। है ऐसी बात नहीं, कुछ लोग हैं जो यही फॉलो करते हैं, कुछ लोग हैं जो वही फॉलो करते हैं।
हाँ।
मीडिया में ऐसे रिपोर्टर्स हैं जिन्होंने जिंदगी होम मिनिस्ट्री में बिता दी, जिंदगी डिफेंस मिनिस्ट्री में, जिंदगी फाइनेंस, एक्सटर्नल अफेयर्स, इस टाइप के लोग हैं। ऐसी बात नहीं है कि नहीं है, लेकिन जनरली क्या होता है, जब आप चीज़ों को स्क्रीन पर डालते हैं तो खबर इतनी तेज़ी से आती है ना, इतनी तेज़ी से आती है कि आपने कई बार देखी होगा कि टेलीविजन पे न्यूज़ आती है, फिर बाद में आपको अरे उसने गलत बोल दिया। जानबूझ के गलत नहीं बोलते ये लोग, ये जानबूझ के गलत नहीं बोलते, लेकिन एक होड़ रहती है कि उस चैनल से पहले मैं ये बात बता दूं, उस मीडिया आउटलेट से पहले मैं बता दूं, ये पहले के चक्कर में अड़ंगी खा के गिर जाते हैं मौके पर।
हाँ। ब्रेकिंग
अच्छा, Satyapal Malik जी ने क्या बोल दिया? Satyapal Malik जी ने बोल दिया कि जब पुलवामा हुआ तो उसमें हमारी लापरवाही थी, और जब पुलवामा हो गया तो मुझे बोला मलिक साहब बोलना मत किसी को, ये चुपचाप दबा के रखना कि बात क्या थी, डोंट टेल एनीबॉडी।
हम्म। अच्छा।
ये बात Satyapal Malik साहब कहते हैं कि नरेंद्र मोदी जी ने भी बताई मुझे और श्री अजीत डोभाल जी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर, उन्होंने भी बात बताई।
वाह।
अब मैं आपको दो तीन बातें बताता हूं Satyapal Malik जी के स्टेटमेंट के बारे में। कुछ बातें बड़ी, कुछ बातें छोटी, जिससे मैं ये प्रूव करूंगा, ये मैं साबित करूंगा। कुछ बातें बड़ी छोटी हैं, आप बोलेंगे मेजर साहब इसका क्या लेना देना, आप मुद्दे पे पूरा बताता हूं आपको खेल, ठीक है, ये पूरा गेम कैसे।
ओके। हम्म।
सबसे पहले इन्होंने बोला कि ये हादसा हुआ, ये अटैक हुआ, Modi ji Jim Corbett park में थे उस वक्त
हम्म, कहीं भी हो सकता है।
और उनसे संपर्क नहीं किया जा सकता था। अच्छा, मैं दो आपको बातें बात बताता हूं। Modi ji Jim Corbett park में थे, ये बात सच है, ये बात सच है, इस कोई डाउट नहीं कर सकता।
हम्म।
लेकिन ये कहना कि फिर मोदी जी किसी ढाबे पे गए और लैंडलाइन से कॉल करा, मोदी जी ढाबे पे गए, मैं एक बात बताता हूं कि the prime minister of India is protected by the special protection group. जो एसपीजी है ना, एसपीजी स्पेशल प्रोटेक्शन ग्रुप के हाईली ट्रेंड कमांडोज मोदी जी के साथ 24 घंटे रहते हैं, मनमोहन सिंह जी के साथ भी थे, उसके पहले जो भी था, मतलब Rajiv Gandhi and later, Rajiv Gandhi and later SPG ना हर एक प्राइम मिनिस्टर को प्रोटेक्ट करा है।
हम्म। हाँ। हम्म। सबके पास। सही है।
अगर कल मोदी जी बोलें कि मैं माउंट एवरेस्ट की चोटी पे खड़ा हूं और यहां से जरा फोन लगाना, मुझे जो बाइडेन से बात करना है, एसपीजी वहां से कॉल लगाएगी। They are armed with satellite phones,
satellite phone, हाँ।
right. देखो, मैं एक बात बताता हूं कि मैं मलिक साहब की बड़ी इज्जत करता हूं, हमारे बड़े हैं, गवर्नर रह चुके हैं, और सिर्फ सिर्फ जे एंड के के नहीं और कई स्टेट्स के भी गवर्नर रह चुके हैं। सर थोड़ी सी कम छोड़ते अगर आप तो हमें अच्छा लगता, थोड़ी सी कम छोड़ते।
हाँ।
ये कहना कि prime how can the prime minister of India be out of contact for a few hours, ऐसा हो ही नहीं सकता। ये बात मैं जानता हूं खुद कि एसपीजी वालों के पास सैटेलाइट फोन्स होते हैं।
सही।
अरे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास तो अपनी खुद की सैटेलाइट्स हैं वहां पे, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की इन स्पेस कम्युनिकेशन सैटेलाइट्स हैं।
हम्म।
आपको लगता है पीएम को पीएम को इससे फर्क पड़ रहा है? जिम कॉर्बेट में है वो, समुंदर के बीचों बीच हो, वहां से हिल से मुझे कॉल लगाओ, वहां से कॉल लगेगी।
हम्म।
उनके साथ पूरा उनका ऑफिस चलता है and he is connected twenty four into seven high speed internet.
सब कुछ होता है।
आप जो बोलिए वहां पे है, जो बोलिए आप, जिस चीज की बात बोलिए दैट इज अवेलेबल. एम्बुलेंस से लेकर ऑक्सीजन सिलेंडर से लेकर डॉक्टर से लेकर कमांडोज से लेकर काउंटर असॉल्ट टीम से लेकर आपके कम्युनिकेशन एक्सपर्ट से लेकर जैमिंग से लेकर जो रेडार की जैमिंग करते हैं, मैं दसियों चीज और गिना सकता हूं। यह कहना कि प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ बातचीत ही नहीं हो पाई और फिर एक ढाबे से जाके उन्होंने मुझे कॉल करा, यह बिल्कुल बेबुनियाद बात है और यह मैं मानने को तैयार ही नहीं हूं, क्योंकि मैं जानता हूं लोगों को एसपीजी में, ठीक है, मैं जानता हूं लोगों को एसपीजी में जिस लेवल की वो, he is one of the most protected people on earth.
कोई भी नहीं मानेगा।
हम्म, सही बात।
ये मैं मानने को तैयार ही नहीं है बिल्कुल। ये गैस है, ये ये हीलियम, ये मलिक साहब ने छोड़ दिया हवा में एक गुब्बारा, ठीक है, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट।
छोड़ दिया। <laughs>
अच्छा, दूसरी चीज ये कहते थे कि ये अटैक इसलिए हुआ क्योंकि सीआरपीएफ ने पांच जहाज मांगे थे, सीआरपीएफ ने पांच जहाज मांगे थे और होम मिनिस्ट्री ने मना कर दिया।
ओह।
अगर सीआरपीएफ को ये पांच जहाज मिल जाते तो ये अटैक नहीं होता।
हम्म, हम्म, हम्म।
अगर सीआरपीएफ को ये पांच जहाज मिल जाते तो ये अटैक नहीं होता, राइट। ये कहना है सत्यपाल मलिक जी का। एक तो ये आर्ग्यूमेंट ही बेबुनियाद है पूरी। फिर ये कहते हैं कि साहब अगर मुझसे मांगते तो मैं कहीं ना कहीं, सर आपके पास पांच बस नहीं है, आप पांच जहाज की बात कर रहे हो, ठीक है। इमोशनल होकर बातें करना और अपनी नेतागिरी चमकाना कि किसी तरीके से मुझे टिकट मिल जाए और मैं कुछ बन जाऊं, गवर्नर बनने के बाद भी उपराष्ट्रपति बन जाऊं, राष्ट्रपति बन जाऊं, सर ऐसे सत्ता की भूख में ये सब चीजें आप गलत बयान मत करिए।
हम्म,
आप मोदी जी के खिलाफ बोलिए, ये आपका हक है, ठीक है, लेकिन आप साफ सफेद को काला, काले को सफेद कर रहे हैं, कम ऑन।
सही।
अब मैं कुछ सच्चाइयां बताता हूं कश्मीर के बारे में, क्योंकि आप सर गवर्नर रह चुके होंगे, लेफ्टिनेंट गवर्नर कश्मीर के, लेकिन आप कभी मिलिट्री कॉन्वॉय में ट्रैवल नहीं करे। वो मैं कर रहा हूं और मेरे साथ कई हजारों अफसर और कई लाखों जवान ट्रैवल करें, जेसीओ साहिबान ट्रैवल करें, और जो आप बता रहे हैं वो बिल्कुल झूठ है और बिल्कुल बेबुनियाद है।
हम्म,
मैं आपको बताता हूं सच क्या है। आपने बोला साहब मुझसे जहाज मांग लेते तो मैं दे देता, अव्वल आपके पास कोई जहाज वाज नहीं है, ठीक है, ये बात आप क्लियर कर लीजिए कि आपके पास कोई जहाज नहीं है। मैं कहीं से भी, कहीं से क्या, आपका बॉस कौन था? Who is the boss of the lieutenant governor of J&K?
Amit Shah.
Everybody knows it is the Home Minister of India, Amit Shah ji. He is your boss. तो बॉस को ही तो बोलते हैं आप, बॉस को ही तो बोलते हैं। दूसरी चीज, एक तो ये दूसरा झूठ आपका, एक तो वो कि ढाबे से फोन करा था, ये दूसरा। तीसरी चीज आपने बोला साहब इसमें कि जो बड़ी कॉन्वॉय की मूवमेंट होती है वो कभी रोड से नहीं होती। आपको किसने बताया? बड़ी कॉन्वॉय की मूवमेंट रोड ही से होती है।
हम्म,
बड़ी जो कॉन्वॉयज होती हैं या बड़े जब तादाद में लोग मूव करते हैं, ये रोड ही से मूव करते हैं। और अब मैं आपको बताता हूं, ये दोस्तों नक्शा देखिए आप, और ये रूट देखिए जम्मू से श्रीनगर का, ये देख रहे हैं पट्टी जा रही है जम्मू से श्रीनगर।
हम्म,
देखिए बात यह है ना कि जब एक हादसा हो जाता है ना तो सब लोग सोचते हैं कि इसका मैं कैसे फायदा उठाऊं, इसका मैं कैसे फायदा उठाऊं। और माननीय गवर्नर साहब, पूर्व गवर्नर साहब मुझे कहना चाहिए, ये अपनी राजनीतिक रोटी सेक रहे हैं।
सही।
इन्होंने इंटरव्यू दे दिया ठीक है, और वो जो जर्नलिस्ट था, ठीक है, करण थापर, वो जो जर्नलिस्ट था, मुझे नहीं लगता कि उसको भी सही स्टोरी पता होगी। फौजी का बेटा उसको पता होना चाहिए, these are basics. पर अगर उसको नहीं पता होगी तो उसको उसको तो मजा चाहिए यार, वो तो वायर का है, उसको तो मजा चाहिए। मैं किस तरीके से अपनी टीआरपी ऊपर करूं, या किस तरीके से अपनी व्यूअरशिप बढ़ाऊं, या किस तरीके से अपनी रीडरशिप बढ़ाऊं, दैट्स ऑल।
हाँ। सही।
उसको तो वही चाहिए। अब मैं आपको सच बात बताता हूं, ये रोड देख रहे हैं ना जो मैप पे, जम्मू से श्रीनगर की रोड,
हम्म।
आपने हिंदी में पढ़ा है रिक्त स्थान की पूर्ति, आपने पढ़ा होगा, फिल इन द ब्लैंक्स कहते हैं इसको अंग्रेजी में, रिक्त स्थान की पूर्ति।
हाँ।
मैं आपसे एक बात पूछना चाहता हूं, साफ सीधी बात है, उस रोड से अगर हमारे फौजी नहीं जाएंगे और हमारे फौजी हवाई जहाज से जाएंगे, जो कि आजकल की तारीख में जा रहे हैं और गलत जा रहे हैं, अगर आपके फौजी उस सड़क पे नहीं रहेंगे तो सड़क पे फिर कौन रहेगा? वो भी तो जमीन का टुकड़ा है।
हम्म ये भी
आप एरिया डोमिनेशन कर रहे हैं ना कश्मीर में, आप एरिया डोमिनेशन कर रहे हैं वैली में, आप उस सड़क पे नहीं है तो उस सड़क पे आतंकवादी होगा। अगर उस सड़क पे सीआरपीएफ और भारतीय सेना नहीं है तो उस सड़क पे लश्कर तैयबा और जैश मोहम्मद होगी और हिजबुल मुजाहिदीन होगी, पाकिस्तान के टेररिस्ट होंगे उस सड़क।
हाँ।
आप एक जमीन है, आप समझ लीजिए एक प्लॉट है, खाली प्लॉट, ये आपका प्लॉट है। मैं आपको उदाहरण दे रहा हूं, मैं कश्मीर को प्लॉट नहीं कह रहा, मैं आपको सिर्फ समझाने के लिए बात बता रहा हूं। ये आपका खाली प्लॉट है, आपने इसको खाली छोड़ दिया, इस पे आके कोई और कब्जा कर लेगा, ये नेचुरल सी बात है, भारत में होता है, लोग कर लेते हैं, ठीक है। नॉर्थ में बड़ा कॉमन है, साउथ के बारे में और महाराष्ट्र के बारे में मैं जानता नहीं हूं, लेकिन नॉर्थ में कॉमन है ये। आपने प्लॉट खाली छोड़ा, लोगों ने देखा, लोगों ने फट से कब्जा कर लिया इसके ऊपर,
अच्छा। वाह। हम्म।
कर दिया कब्जा, डन। आप ये कह रहे हैं Satyapal Malik जी कि साहब ये जो पूरा मामला है,
हाँ।
ये जो पूरा मामला है, इसमें ये अटैक होता ही नहीं अगर हवाई जहाज से जाते। अच्छा चलो, ये तो आपको मैंने तीस, तीसरी बात पे एक्सपोज कर दिया। मैं खुद कॉन्वॉय में जा चुका हूं, जम्मू से श्रीनगर जा चुका हूं, ठीक है।
हम्म।
एक दो बार हमें हवाई जहाज पे लिफ्ट मिल गई थी, राइट, लेकिन हर रोज हर समय तो नहीं मिलती।
लिफ्ट हम्म।
और हवाई जहाज एन थर्टी टू छोटे छोटे, अब I L बाद में बड़े बड़े भी चलने लगे, हमारे टाइम पर तो छोटे छोटे हवाई जहाज चलते थे। लेकिन ये पूरी कश्मीर का movement it is 95% by road only,
oh
it is by road only sir. ये कौन सा आप चूरन खिला रहे हैं झूठ बोल के कर, ये करण थापर की शो पे कि मैं ऐसा होता तो मैं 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 ये बकरी वाला मैं। No sir, no, you are wrong, I disagree with you.
बकरी।
आप गलत बात बोल रहे हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि आप सरकार के खिलाफ बोल रहे हैं, सरकार के साथ हैं, मैं वो बात नहीं कर रहा। मैं कह रहा हूं आप बेबुनियाद गलत झूठ बोल रहे हैं, मैं ये बोल रहा हूं आपको।
हम्म।
जो कॉन्वॉय होती है, जवान तो कॉन्वॉय में जाएगा, अफसर तो कॉन्वॉय में जाएगा। अच्छा चलिए Satyapal Malik जी की बात मान लेते हैं कि अगर मैं होता, अगर मैं होता तो मैं वहां पे उनको किसी तरीके से पांच जहाज दे देता। चलो जी, आपने पांच जहाज दे दिए, वो जम्मू से श्रीनगर उतर गए,
कहाँ से ला रहे? हाँ,
वो जम्मू से श्रीनगर उतर गए, उतर गए, ठीक है। अब श्रीनगर में तो रहना नहीं उन लोगों को, उसमें से पांच परसेंट रहेंगे श्रीनगर में। किसी को अनंतनाग जाना है, किसी को कुपवाड़ा जाना है, किसी को तंगधार जाना है, किसी को तराल जाना है, फिर किसी को लेथपुरा जाना है पुलवामा, राइट, किसी को कहीं जाना है, किसी को कहीं जाना है।
अच्छा। हम्म, सबको कहाँ से देंगे?
पूरे कश्मीर में लाइन ऑफ कंट्रोल से लेकर पूरा एरिया जो है सब जगह उन फौजियों को फैलना है। वो कैसे जाएंगे
हाँ। <laughs> सबको तो नहीं दे सकते।
सर? अगर मुझे अनंतनाग जाना है, ठीक है, मैं थ्री आर आर में पोस्टेड हूं, थ्री आर आर, ठीक है, थर्ड बटालियन द राष्ट्रीय राइफल्स, मेरी यूनिट ऐशमोगम में है, अहेड ऑफ अनंतनाग, ऐशमोगम में मेरी यूनिट है, ठीक है।
हम्म,
अब मैं आपसे एक बात पूछता हूं, मुझे डेढ़ दो घंटे लग जाते हैं श्रीनगर से पहुंचने में, डेढ़ घंटा लग जाता है ईजिली, डेढ़ दो घंटे लग जाते हैं पहुंचते पहुंचते पहुंचते, क्योंकि मुझे अनंतनाग शहर के बीच में से जाना पड़ता है। अब एक बात बताइए मलिक साहब, मेरा आपसे सवाल है सर, आप मुझे ऐशमुगम कैसे पहुंचाएंगे? आप मुझे श्रीनगर से वहां तक फ्लाइट देंगे? वहां पे तो एयरपोर्ट है ही नहीं।
ये भी सोचने वाली बात है ना।
फिर आप बोलेंगे नहीं मैं हेलीकॉप्टर में भेज देता। सर आपको पता भी है आप क्या बोल रहे हैं?
हम्म, नहीं पता है।
आपको आइडिया भी है आपने कौन सा चूरन खिलाया लोगों को अभी? मैं कोई मोदी सरकार को डिफेंड नहीं कर रहा, मैं कोई बीजेपी को डिफेंड नहीं कर रहा, मैं सिर्फ ये बोल रहा हूं कि हां ये अटैक कैसे हुआ ये सरकार की जिम्मेदारी है पता लगाना और लोगों को पनिश करना कि कहां पे लैप्सेस हुए। डेफिनेटली कहीं ना कहीं लैप्स हुआ होगा तभी जाके अटैक हुआ है, राइट।
हाँ, तभी तो हुआ।
लेकिन ये आपकी बात बिल्कुल गलत है साहब, बिल्कुल बेबुनियाद है कि मैं होता तो मैं, मुझसे बोलते तो मैं कहीं से इंतजाम करता। और आप क्या क्या इंतजाम करते?
<laughs>
कश्मीर वैली में अगर मैं गलत नहीं हूं तो चालीस, पैंतीस से लेकर चालीस आरआर बटालियंस हैं, राइट, और बाकी सिक्सटीन कोर में है।
हम्म,
कितनी बटालियंस हैं जो वहां पे फैली हुई हैं? मैं सिर्फ आर्मी की बात कर रहा हूं, मैं सीआरपीएफ पे आया नहीं, मैं बीएसएफ पे आया नहीं।
हम्म,
सीआरपीएफ का तो डिप्लॉयमेंट और तितरा बितरा है। श्रीनगर में कितनी जगह सीआरपीएफ मुझे यही नहीं पता। पूरी कश्मीर में सीआरपीएफ फैली, बीएसएफ फैली। आप आप एयरपोर्ट बनाओगे वहां पे? आप एयरपोर्ट बनाओगे वहां पे मलिक साहब कि तुम जम्मू से तो श्रीनगर पहुंच गए, लेकिन तुम फिर, मैं ऐशमुगम में हूं, मैं मेरी पोस्टिंग अगर थ्री आर आर में है, आप मुझे थ्री आर आर कैसे भेजोगे बताओ? हेलीकॉप्टर से भेजोगे मुझे? सब हेलीकॉप्टर से जाएंगे। और सर अगर सब हेलीकॉप्टर से जाएंगे, ठीक है, पहली बात तो आपके पास इतनी लिफ्ट कैपेबिलिटी है नहीं, राइट।
हाँ,
आपको इन सब चीजों के बारे में कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि आप नेता हैं, आप सियासतदान हैं, आपको इंटरव्यू देना था, आपको मुंह से बोलना था, आपने मुंह से बोल दिया।
बोल दिया, चमका दिया।
उसके क्या रिपरकशंस हैं आपने कभी नहीं सोचा, ना आपका काम है सोचना।
हम्म,
लेकिन सर एक बात बताइए मलिक साहब, बड़ी इज्जत से आपसे पूछ रहा हूं, अगर आपको मुझे, आपने मुझे फ्लाइट से भेज दिया, चलो आपने फ्लाइट से भेज दिया, मैं जम्मू से श्रीनगर पहुंच गया, उसके आगे मैं कैसे जाऊंगा ये तो बता दो मुझे। और अगर आपका यह जवाब है कि वो मैं फिर और इंतजाम करता और मैं कहीं ना कहीं से हेलीकॉप्टर लेकर आता, तो सर एक बात बताइए, इतने तो अव्वल हेलीकॉप्टर है नहीं हमारे पास कि हजारों लाखों की तादाद में आप लिफ्ट करें। Those helicopters are not available. ये किसी फौज के पास नहीं होते, अमेरिकन आर्मी के पास नहीं है, चाइनीज आर्मी के पास नहीं है, इस लेवल पे लिफ्ट करें।
वो भी रोड से जाते हैं।
ठीक है, दूसरी चीज मैं आपसे ये पूछना चाहता हूं कि फिर वही बात जो मेरा पहला सवाल था, अगर ये लोग श्रीनगर में लैंड करके बाकी और जगह जाते, बाकी और जगह जाते तो ये तो हेलीकॉप्टर से चले जाते, यानी हवाई मार्ग से जाते, हवाई रास्ते से जाते, तो उन सड़कों पे कौन रहता? वो सड़कें, वो भारत की नहीं है सड़कें सर। कश्मीर ऐसी जगह है, आप गवर्नर हो चुके होंगे कश्मीर के, लेकिन मैं एक बात बताऊं आपको, बड़े रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ बोल रहा हूं, आपको कश्मीर के बारे में कख नहीं पता सर। वो जो ग्राउंड है उसको अगर हम ऑक्यूपाई नहीं करेंगे तो उसको टेररिस्ट ऑक्यूपाई करेगा।
जो बंदा गवर्नर रह चुका है पाँच साल या दस साल, जितना वक्त भी रहा है, उसको इतना ही नहीं पता भी कश्मीर किस तरह चल रहा है, कुछ हो रहा है नहीं हो रहा, कौन चला रहा है, अच्छा बुरा क्या हो रहा है।
और अ, मेजर साहब क्या मेजर साहब उससे ज्यादा जानते होंगे? मेरे ख्याल में नहीं।
भाई मेरे, मेरा तो सवाल ये है कि मेजर साहब से उनकी उम्र का तकाजा भी है, सियासी तकाजा है, तजर्बा भी है, और जितने तलक़ात उनके जो भी हुकूमत बीजेपी चल रही है जो भी उनके थे ना, इतना मेजर साहब के, मेजर साहब फौजी ज़रूर रहे हैं, लेकिन इतनी मालूमात उनको नहीं होती जितना सियासतदान जानते होते हैं।
हाँ।
दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। मेजर साहब ने Satyapal Malik को बहुत ही अच्छी तरीके से पॉइंट बाय पॉइंट काउंटर किया है और जो सच्ची बात है वो अपने व्यूअर्स को बताई है। तो सत्यपाल जी तो अपनी राजनीति चमकाने के लिए ही ये बयानबाजी कर रहे थे और मेजर साहब ने उनको एक्सपोज कर दिया और सच्चाई जो है वो बता दी। तो आपके क्या विचार है वो हमें comment सेक्शन में लिख के जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिए और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए।